जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी माह के दो दिन, 7 फरवरी और 8 फरवरी के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे होंगे, ग्रह नक्षत्र क्या होंगे, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपकी नौकरी पर, आपके स्वास्थ्य पर, आपकी शिक्षा पर, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, सभी के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। तो आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास ही बने घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें। इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, नक्षत्र क्या होगा और क्या योग बनेंगे। 7 फरवरी शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है और इस दिन पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा। प्रीति नाम का योग बन रहा है। ये शुक्रवार का दिन है। सूर्य मकर राशि में है, घनिष्ठ नक्षत्र में, और चंद्रमा साढ़े छः बजे तक मिथुन राशि में होंगे, उसके बाद कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। 8 फरवरी का दिन शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। इस दिन पुष्य नक्षत्र बन रहा है जो कि रात्रि दस बजे तक बनेगा। इस दिन आयुष्मान नाम का योग है। शनिवार का ये दिन है। चंद्रमा कर्क राशि में आ चुके हैं, सूर्य मकर राशि घनिष्ठ नक्षत्र में ही है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। और यहाँ जो 7 फरवरी का दिन है उस दिन गजकेसरी योग बन रहा है जो कि बहुत ही शुभ योग माना जाता है। गजकेसरी योग का मतलब होता है मनी फ्लो होना, यानी आपकी जो पैसा है वो आपके पास आना, जो आप काम करते हैं उसमें तेजी आना। और जो 8 फरवरी का दिन है वो पुष्य नक्षत्र है। पुष्य नक्षत्र अपने आप में ही एक बहुत ही शुभ नक्षत्र माना जाता है और इस दिन खरीदारी करना बहुत शुभ माना जाता है। अगर आपके घर परिवार में कुछ मांगलिक कार्यक्रम है, शादी समारोह है, तो आप इस दिन आभूषण की खरीदारी कर सकते हैं, वस्त्रों की खरीदारी कर सकते हैं, वाहन की खरीदारी कर सकते हैं। इस योग में की गई खरीदारी बहुत शुभ होती है और कई गुना आपके लिए लाभ भी दिलाती है। तो दोनों ही दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं। और अगर हम चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो 7 फरवरी को चंद्रमा आपके सप्तम भाव में होंगे और 8 फरवरी को आपके अष्टम भाव में होंगे। 8 फरवरी से त्रिग्रही योग भी बन रहा है। तो कई सारी चीज़ें एक साथ इन दो दिनों में होने वाली हैं जो आपकी जो दिनचर्या है उसको किस तरह से इफेक्ट करेंगे, किस तरह से आपको लाभ मिलेगा, क्या सावधानी रखनी है, चलिए विस्तार से जानते हैं। इस समय आपका जो ध्यान होगा आपकी गतिविधियों पर होगा, जो अपने कार्य के प्रति आप का, जो आप काम कर रहे हैं उन सभी गतिविधियों पर आपका ध्यान होगा। अपनी हर एक चीज़ को आप बारीकी से सोचेंगे और ध्यान देंगे कि आप अपने काम में कहीं कोई गलती ना करें। ये आपके लिए कुछ जुनूनी हो सकता है और अपने जुनून को नया मोड़ देने के लिए आप किसी भी हद तक जाना पसंद करेंगे और ये एक अच्छे विजेता की निशानी होती है।
कुछ ज़रूरी प्रश्नों के उत्तर खोजने के लिए भी आप ललायित रहेंगे और जो इस समय जो लोग किसी कलात्मक चीज़ों से जुड़े हुए हैं, कोई लेखक हैं, तो उनके लिए बड़ा ही उज्जवल भविष्य नज़र आ रहा है। आने आने, आगे आने वाला समय उनके लिए बड़ा ही उत्तम रहने वाला है, लाभदायक रहने वाला है। इस समय आप किसी भी नई शुरुआत या प्रोजेक्ट अगर शुरू करना चाहते हैं तो उसे शुरू करने से पहले किसी सलाहकार की राय आप ज़रूर ले लें, किसी ऐसे व्यक्ति की जिसे अच्छा ज्ञान हो, जो आपके लिए अच्छी बातें आपको बता सके, जेन्युइन चीज़ आपको बता सके। अपनी कमाई में बढ़ोतरी के लिए आप खुद की आय के नए स्रोतों की तलाश भी कर सकते हैं। आपका जो माइंड है वो पैसे कमाने के नए नए तरीकों की तरफ ध्यान आपका जा सकता है। कुछ नई चीज़ें आप इस समय खोजना चाहेंगे और काफ़ी एनर्जेटिक भी आप रहेंगे। लव लाइफ की बात करें तो इस समय आप किसी की तरफ आकर्षित हो सकते हैं और आपके विचारों को लेकर आपके लिए कुछ अच्छा सोचने को आपका साथी भी तैयार रहेगा। तो अपने साथी से आप अपनी बातों को शेयर कर सकते हैं और पारिवारिक जीवन के लिए भी ये जो समय होगा ये काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है, यानी ठीक ठाक ये जो समय है ये दिखाई दे रहा है। ये दोनों ही दिन आपके लिए बेहतरीन रहेंगे। हालांकि 8 फरवरी का दिन स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं, तो उसके लिए आपको थोड़ा स्वास्थ्य के प्रति सावधानी रखनी होगी। लेकिन व्यावसायिक यात्राओं का योग है और ये यात्राएं आपके लिए लाभदायक रहेंगी। बिजनेस में अधिक मुनाफे के लिए आपको किसी से सहयोग की प्राप्ति होगी। अगर आपका कोई पैसा कहीं फंसा हुआ था, रुका हुआ था, तो वो आपको वापस मिल सकता है। आपके परिवार में भाई बहनों से आपको कोई अच्छा गिफ्ट भी मिल सकता है। आप इस समय जो कलात्मक प्रेमी हैं, आपका कलात्मक कार्यों के प्रति रुझान इस समय बढ़ सकता है, क्योंकि जो शुक्र है वो उच्च के चल रहे हैं और इन दो दिनों में जो स्थितियां हैं नक्षत्रों की वो भी अच्छी बनी हुई हैं। तो आप कला प्रेमी इस समय रह सकते हैं। अपने रिश्तों में एक नई बहार लेकर आ सकते हैं, बच्चों के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं, अपने परिवार के साथ कहीं बाहर आप डिनर करने जाएं या घूमने जा सकते हैं। कुछ अलग, कुछ नया करने की इच्छा आपके मन में रहेगी, जिसे आप अच्छा रूप भी देना चाहेंगे, यानी उसको आप करना चाहेंगे कि आप जो करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो ये समय आपकी हर मनोकामना की पूर्ति भी हो सकती है। आप अपनी हर कामना को पूरा करने की इच्छा रखते हैं और जज्बा रखते हैं। इस समय त्रिग्रही योग भी बनेगा 8 फरवरी से, तो जिससे आपके अंदर क्रोध की अधिकता रह सकती है। तो अपने क्रोध पर आपको नियंत्रण रखना होगा, वरना वो आपके रिश्तों में तकरार की स्थिति पैदा कर सकता है। तो अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें और अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो आप ज़रूर अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें, वरना आप लड़ाई की स्थिति आपके लिए बन सकती है।
इसके अलावा आपकी पर्सनैलिटी में इस समय बदलाव देखने को मिलेगा। आत्मविश्वास भी आपके अंदर होगा, जिससे ज़बरदस्त सफलता मिल सकती है। लेकिन कॉन्फिडेंट रहना अलग बात है, ओवर कॉन्फिडेंट होकर अपने काम को आप ना बिगाड़ दें, इसकी तरफ भी ध्यान रखें। जो लोग नौकरी करते हैं वो अपनी ऑफिस में संभल कर कार्य करें, बेकार की बातों में ना फंसें, विवादित चीज़ों से दूर रहें, वरना अधिकारियों से कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए सोच समझकर हर कदम उठाना है। इस समय आपके ऑफिस का वातावरण कुछ अच्छा नहीं होगा, इसलिए ज़रा सावधानी से आपको काम लेना है। समझदारी इसी में है कि ये जानने की कोशिश करें कि आप कैसे सेफ रह सकते हैं और ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपकी छवि को बिगाड़ सकते हैं। इस समय आप अपनी कलात्मक उपलब्धियों के लिए जान जाने जा सकते हैं, आपको पहचान मिल सकती है। जितनी पहचान आपको पहले नहीं मिली उतनी पहचान आपको मिल सकती है। तो किसी भी मुद्दे को बिगड़ने ना दें, ध्यान रखें। आप जो भी काम करें पूरे मन से करें। बहुत दिनों से आप कुछ दान धर्म करने की भी सोच रहे थे, तो ये समय होगा, आप दान करना चाहते थे तो ज़रूर करें, अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान कर सकते हैं, क्योंकि आप उस योग्य हैं तो आप बिल्कुल करें। ये नेक काम है और इस काम से आपकी बड़ी प्रशंसा भी होगी और आपको सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको आत्मसंतुष्टि मिलेगी। तो ऐसे काम आप समय-समय पर करते रहें जिससे आपको शांति मिलेगी और ये जो नेक काम होता है इसका पुण्य फल आपको प्राप्त होगा। भविष्य में आश्चर्यजनक ढंग से इसका पुण्य फल आपको देखने को मिलेगा। कुछ सावधानियां भी हैं जो इन दिनों में आपको रखनी है। आप अपने अपने या अपने पार्टनर के परिवार पर आए संकट के कारण कुछ थोड़ा सा कमज़ोर महसूस कर सकते हैं। आराम और अपनी देखभाल के लिए आपको वक्त निकालना होगा और इस अवधि में आप किसी के साथ चर्चा कर सकते हैं। वो चर्चा बहस में कब बदल जाए इसका पता नहीं चलेगा, इसलिए अपने शब्दों का चयन आपको उचित ढंग से करना होगा। अपनी उपस्थिति का मूल्यांकन करना है जिससे आपके आसपास के लोगों पर भी उसका असर पड़े। तो यहाँ थोड़ी सी ये सावधानी रखेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और किसी अपने प्रियजन के साथ आप कोई मेडिकल जांच के लिए भी जा सकते हैं, तो समय पर अपना मेडिकल चेकअप भी आप कराते रहें जिससे आपका स्वास्थ्य ठीक रहे। तो 8 फरवरी को स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानी नज़र आ सकती है, छोटी मोटी परेशानी हो लेकिन उसको नज़र अंदाज़ आप बिल्कुल ना करें। समय पर उपचार कराएं और छोटी बीमारियां ही आगे चलकर बड़ी बन जाती हैं, इस चीज़ का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो ये स्थितियां जो हैं वो काफ़ी अनुकूल आपके लिए बनी हुई हैं और जो 7 फरवरी का दिन है ये गजकेसरी योग का निर्माण कर रहा है। तो आपका अगर कहीं पैसा फंसा है तो उसे लेने के लिए बहुत अच्छा ये दिन है। अगर रुका हुआ पैसा है तो वो वापस मिल सकता है। आपका कोई बिजनेस में आप कोई पैसा लगाना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए इस समय मनी फ्लो का काम कर सकता है, आपको रिटर्न बहुत अच्छा मिलेगा।
उसके लिए भी ये योग अच्छा है। अगर हम विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों को कड़ी मेहनत करनी होगी। विद्यार्थियों के लिए ये कड़ी मेहनत करने का समय है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान अपनी पढ़ाई पर लगाना होगा, मन को केंद्रित करना होगा ताकि आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल सकें। हायर एजुकेशन वाले लोग हैं, उनको इस समय आ, उनका जो जो किसी कलात्मक चीज़ों से जुड़े हुए हैं उनका फ्यूचर ब्राइट है और उनके लिए अच्छे इस समय रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो दोनों ही दिन आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहने वाले हैं। इन दो दिनों का लाभ आप उठाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और शेयर करें।